नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि तीन मार्च दो हज़ार तेईस कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए कुछ ना कुछ नई सूचना लेकर आ सकता है। खास तौर पे अगर आप स्थिरता को ढूंढते हुए आ रहे हैं, काफ़ी दिनों से एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन अपने लिए अख्तियार करने की सोच रहे हैं, चाहे वो प्रोफेशनल फ्रंट पे हो या पर्सनल फ्रंट पे हो, कोई अगर आप ठोस परिस्थिति या सॉलिड फाउंडेशन अपने लिए चाहते हैं तो आज के दिन आपको उसका संकेत, सूचना या कोई पॉजिटिव इंडिकेशन मिल सकता है। साथ ही साथ आपके परिवार में कोई ना कोई शुभ संकेत या सुखद समाचार आ सकता है जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक हो सकता है। ख़ास तौर पे अगर आप प्रॉपर्टी निवेश करने के लिए इच्छुक हैं और पूरे परिवार के साथ कोई अब्रॉड मूव करना चाहते हैं या रिलोकेट करना चाहते हैं with in the country also, तो वो परिस्थिति आज के दिन आपके लिए शुभ साबित हो सकती है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत रहने के लिए कहता है। आज के दिन आपको उन सभी तथ्यों को विचारना चाहिए जहां पर आपको लगता है कि आपके स्वास्थ्य के प्रति आप सजग विगत कई दिनों में नहीं रहे थे। अगर आपको छोटी मोटी बी पी की समस्या है, फ्लक्चुएट होता है, तो उसको सीरियसली लें, डॉक्टरी परामर्श समय पर कराएं, नियमित रूप से दवा का सेवन करें अगर डॉक्टर आपको ये सलाह देता है तो। कहने का मतलब ये है कि किसी भी तरह से किसी भी चीज़ को जो स्वास्थ्य संबंधी हो उसको ना तो आपको लाइटली लेना है, ना उसे इग्नोर करने की कोशिश करनी है। साथ ही साथ आज के दिन प्रोफेशनली जैसा चल रहा है, काबिल तारीफ़ है कि आप आज के दिन जहाँ पर खड़े हैं आप अपनी मेहनत के ही वजह से हैं। इसी तरह से चलते चलिए, आपके लिए परिस्थितियां प्रोफेशनली भी आज के दिन अच्छी होती हुई नजर आएंगी। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को बढ़ा सकता है, तो अपने मन को शांत करने की कोशिश करिए, स्वास्थ्य को कंट्रोल में लीजिए। जहां पर आपको लगता है कि आपको कोई रेमेडी लेनी चाहिए, कोई एक्सरसाइज करनी चाहिए, लाइफस्टाइल में चेंज करना चाहिए, जिस भी तरह का आपको लगता है कि कोई भी आपको डैमेज कंट्रोल सिस्टम बनाना चाहिए, उस पर आप बनाएं और उसको अपने जीवन में उतारें। आपकी परिस्थिति तभी और बेहतर रूप से पॉजिटिव होगी। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब साझा होता हुआ नजर आएगा। कहने का मतलब यह है कि उसमें भी अब आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन जैसा जा रहा है वैसा चलता जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। ऑलरेडी परिस्थितियां आपके कंट्रोल में हैं, आपने इतनी मेहनत करके अपने लिए चीज़ों को अख्तियार करके आप आगे बढ़े हैं। साथ ही साथ जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं उनके लिए आज का दिन कोई ना कोई सुखद समाचार या शुभ संकेत लेकर आ सकता है। आपके परिवार का सदस्य कोई आपको बहुमूल्य राय दे सकता है और अगर आप उस राय का पालन करेंगे तो देखेंगे कि आपकी परिस्थितियां और अच्छी होती जा रही हैं। साथ ही साथ कोई अगर आपका आर्थिक तनाव चल रहा था वहाँ पर भी अब परिस्थितियाँ आपके लिए सुलझती हुई नजर आएंगी। कहने का मतलब यह है कि आज के दिन आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल होती नजर आएंगी और आप ही के मेहनत के थ्रू आप रिजल्ट देखेंगे।
बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, जिस तरह की परिस्थिति आपके लिए जीवन में हो रही है काफ़ी शुभ संकेत है। पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ते चलिए। अपने आप को आपको संतुलित रखना है। साथ ही साथ आज के दिन नकारात्मक विचारों को, नकारात्मक परिस्थितियों को और नकारात्मक लोगों को जो आपके कॉन्फिडेंस लेवल को या मनोबल को नीचे लेकर आते हैं, उन्हें अपने जीवन से आपको हटाना है या उन परिस्थितियों को या ट्रिगर्स को या सिचुएशंस को अवॉइड करने की कोशिश करनी चाहिए। साथ ही साथ आज के दिन अगर आपको लगता है कि आप किसी परिस्थिति पे या किसी एक लक्ष्य के को पाना चाहते हैं और उसकी आपने प्रॉपर प्लानिंग करी है, तो वैसे ही चलते चलिए, आपको शुभ संकेत जरूर देखने को मिलेगा। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए सब तरफ से पॉजिटिविटी लेकर आएगा। मन आपका शांत रहेगा। आज के दिन आप स्पिरिचुअली भी काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड रहेंगे, धर्म के प्रति या किसी एक मेडिटेटिव एक पद्धति के प्रति या कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ जो आपको, जिससे आपका आत्मिक लगाव हो सकता है या वो जो आपको मानसिक पीस दे सकती है, उस चीज़ के प्रति आज के दिन आपका रुझान रहेगा। एट पीस रहने की कोशिश करेंगे, उन सभी तथ्यों को विचार पाएंगे, अवलोकन कर पाएंगे। अंतर्द्वंद अगर आपका अपने आप से चल रहा था वो भी आज सुलझता हुआ नजर आएगा। कहने का मतलब ये है कि आज के दिन स्पिरिचुअली एलिवेटेड तो रहेंगे, मन भी शांत रहेगा और कुछ ना कुछ अपने लिए कर पाएंगे, लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने के अगर मैं संदर्भ में बात करूं तो। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आपके लिए परिस्थितियां तो पहले ही अनुकूल हो गई थी, मन आपका शांत था, विचारधाराएं आपकी स्ट्रांग थी, लोग आपके काम की तारीफ भी कर रहे थे। लंबे समय से चल रहा कोई भी अगर तनाव था जो आर्थिक रूप से आपको परेशान कर रहा था, अब वो भी अब आपके लिए सुलझता हुआ नजर आ रहा है। कुल मिला के आपने अपने एफर्ट से अपनी परिस्थितियों को अपने पक्ष में लिया है। काबिले तारीफ है कि इतनी नेगेटिविटी के बाद भी आपका मनोबल इंटैक्ट है। इसी कॉन्फिडेंस लेवल को लेकर आगे चलते चलिए, आपको हंड्रेड परसेंट अपने लक्ष्य की पूर्ति आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आज के दिन परिवार के किसी सदस्य के साथ आपका छोटा मोटा विवाद हो सकता है, तो शब्दों का प्रयोग सोच समझकर आज के दिन करने की ज़रूरत है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन कॉन्फिडेंस को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हुए आगे चलना है। अगर आप किसी एग्जामिनेशन की प्रेपरेशन कर रहे हैं, कोई आपका इंटरव्यू शेड्यूल्ड है, तो आपके लिए सब तरह से पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है। साथ ही साथ आज के दिन अगर आपको लगता है कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल चलते चलते किसी चीज़ में अटक रहा है, कोई भी चीज़ आप अपने लिए अख्तियार करना चाहते हैं और चलते चलते वहाँ पर कोई नेगेटिविटी आ रही है, तो मैं कहूँगी कि उस पर आज के दिन आपको विचार विमर्श करना चाहिए उन सभी लोगों से जो आपके लिए पॉजिटिव हो सकते हैं। साथ ही साथ आज के दिन प्रोफेशनली जो लोग अपना कामकाज चेंज करना चाहते हैं, कुछ नया काम करना चाहते हैं, बिजनेस विस्तार की तरफ जो बढ़ना चाहते हैं, आपके लिए शुभता या शुभ संकेत इंडिकेटिव है।
बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करने का है। आज का दिन अपने लक्ष्य की पूर्ति करने का है। आज का दिन अपने मन को शांत करके पॉजिटिविटी को अख्तियार करके आगे बढ़ने का है। कुल मिलाकर आज के दिन आपकी परिस्थितियां माँ की कृपा से, भगवती की कृपा से, आपके इष्ट की कृपा से काफ़ी अच्छी चल रही हैं। काबिल तारीफ है कि आज के दिन आप अपने परिवार को एकजुट लेकर कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। परिवार के साथ नए प्रीमाइसेस में, नए हाउस में, नई प्रॉपर्टी को खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं या उन परिवार के साथ आप मूव कर सकते हैं। अब्रॉड सेटलमेंट की भी अब आपकी परिस्थिति क्लियर आउट होती हुई नजर आएगी। इस आज के दिन आपके द्वारा किया गया कोई भी कार्य या कोई भी लिया गया निर्णय आगे के लिए आपके फ्यूचर को कहीं ना कहीं बलवान बनाता हुआ दिखाई देगा। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपको अपनी पॉजिटिविटी को इंटैक्ट रखते हुए कोई महत्वपूर्ण या ठोस निर्णय लेने का है। परिस्थितियों को अपने फेवर में करिए, अपने मन को आप शांत रखिए। साथ ही साथ प्रोफेशनली आपके लिए चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो चुकी हैं, जिस तरह से चल रहे हैं चलते रहिए। साथ ही साथ आज के दिन आप उन सभी तथ्यों को विचार पाएंगे जहां पर आपको पास्ट में प्रॉब्लम्स होती थी, यानी कि आज के दिन आप अपनी वीकनेस को पकड़ भी पाएंगे, समझ भी पाएंगे और उस पर काम भी कर पाएंगे। आज के दिन ज़रूरत है अवलोकन करने की उन सभी तथ्यों पर जहां पर आपको लगता था कि आप चलते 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 रुक रहे थे। अगर आप अपने लिए कुछ आपने रेजोल्यूशंस लिए हैं और आप नहीं उसकी पूर्ति कर पा रहे हैं, आज से वो परिस्थितियां आपके लिए फेवरेबल होती हुई नजर आएंगी। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, मन आपका शांत रहेगा, सामान्यतः परिस्थिति चलेगी, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आज से आपका कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा होता हुआ नजर आएगा। थोड़ा सा आप रिलैक्स भी रहेंगे। विगत कई दिनों से अगर स्ट्रेस्ड आउट हो रहे थे, इमोशनली थोड़ा सा आप प्रेशराइज फील कर रहे थे या बंधे बंधे फील कर रहे थे, तो थोड़ा सा आप चिल आउट आप अपने आप को होता हुआ देखेंगे, यानी कि मन आपका शांत रहेगा। जहां पर विगत कई दिनों से कोई परेशानी आपको अंदर ही अंदर खाए जा रही थी, अब वो पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ती हुई नजर आएगी। रिलेशनशिप में भी स्थिरता आपको देखने को मिलेगी। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन अपने आप को और ज़्यादा पॉजिटिव बनाने का है। आज का दिन अपनी उन सभी परिस्थितियों को आपका अवलोकन करने का है जहां पर चलते चलते आपको नेगेटिविटी देखने को मिलती है। अगर आप बहुत सालों से, बहुत महीनों से, बहुत दिनों से किसी एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, कोई एक आपके जीवन में लक्ष्य है, घर बना रहे हैं, प्रॉपर्टी लेने की सोच रहे हैं और कुछ ना कुछ प्लानिंग करते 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 उसके बीच में कहीं ना कहीं ब्लॉकेज आ रहा है, तो आज के दिन आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल बनेंगी कि आप उन सभी तथ्यों को, ब्लॉकेजेस को रिव्यू कर पाएंगे, उस पर काम कर पाएंगे और अपनी परिस्थिति को और ज़्यादा मजबूत कर पाएंगे। आज के दिन आपके परिवार का सपोर्ट आपके साथ बना रहेगा। तो कुल मिला के आज का दिन आपके लिए प्रॉपर्टी निवेश से संबंधित, परिवार से संबंधित, इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से संबंधित या धन अर्जित करने के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव माना जा सकता है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।